Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और इजी मिठाई की रेसिपी जो कि मिनटों में बनकर रेडी हो जाती है, वो भी सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो आइए अब बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मिठाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ी सी प्लेट, एक कटोरी milk powder और एक कटोरी नारियल का बुरादा, जिसे हम खोपरे का बुरादा भी कहते हैं। सबसे पहले हम प्लेट के अंदर इस नारियल के बुरादे को डाल देंगे, साथ ही इसके अंदर ये सारा milk powder भी डाल देंगे। आप जितनी क्वांटिटी में milk powder लेते हैं आपको उतनी ही क्वांटिटी में coconut powder या खोपरे का बुरादा भी लेना है। अब हम इसमें डालेंगे ये पिसी हुई चीनी। ये एक तिहाई कटोरी पिसी हुई चीनी है, ये बड़ी तीन चम्मच है। जिस कटोरी से आपने milk powder लिया है उसी कटोरी का तीन बराबर तीसरा भाग हमें चीनी डालनी है पिसी हुई, एक इलायची का पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसे दूध के साथ गूंथना होगा। इसमें बहुत ही कम दूध लगेगा। यहाँ पर मैंने आधी ग्लास दूध लिया है, आधे का आधा यूज़ होगा, चाय का एक पूरा कप भी यूज़ नहीं होगा। बहुत ही केयरफुली आपको इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा दूध डालना है क्योंकि ये बहुत जल्दी लिक्विड हो जाता है। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा डालना है और एक टाइट डो रेडी करना है।
इस बात का ध्यान रखें कि आपको दूध गर्म नहीं लेना है, या तो आपको दूध ठंडा लेना है या फिर दूध रूम टेम्परेचर पर लेना है। ये देखिए मैंने डो रेडी कर लिया है।
ये बिल्कुल परफेक्ट है और मैंने हाथों को भी घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हम इस डो को दो बराबर पार्ट में डिवाइड करेंगे इस तरह से। ये देखिए मैंने इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है। अब हम एक पार्ट को साइड में रख देंगे और दूसरे पार्ट में हम डालेंगे कोको पाउडर। जी हाँ, कोको पाउडर। अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं हो तो आप यहाँ पर कॉफ़ी पाउडर भी डाल सकते हैं। मुझे यहाँ पर थोड़ा सा इसका कलर चेंज करना है, इसलिए मैं आधी से एक चम्मच यहाँ पर कोको पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपको डार्क कलर चाहिए हमारी मिठाई का तो आप यहाँ पर दो चम्मच फुल भर के कोको पाउडर डालें इसके एक हिस्से में और इसको अच्छे से वापस से गूँथ लें, अच्छे से मिक्स कर लें। मैंने यहाँ पर आधी से एक चम्मच ही कोको पाउडर डाला है। ये देखिए मैंने दोनों डो रेडी कर लिए हैं, एक डो कोको पाउडर वाला और एक सिंपल। यहाँ पर मैंने एक प्लेन पॉलीथीन ली है जिसके अंदर हम कपड़े पैक करते हैं और इस पॉलीथीन को दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है और दोनों को घी से अच्छे से ग्रीस कर दिया है। आप चाहो तो यहाँ पर पॉलीथीन की जगह एल्यूमिनियम का फॉइल पेपर भी ले सकते हैं, जो आपकी चॉइस। और हाथों को अच्छे से आप ग्रीस कर लें वापस घी से। और अब हम एक डो को इस तरह से लेंगे और दोनों हथेलियों के बीच अच्छे से प्रेस करते हुए इस तरह से फिंगर्स और हथेलियों के बीच में प्रेस करना है। इस तरह से उसे फ्लैट कर देना है, पॉलीथीन के ऊपर रखे। आपको पॉलीथीन्स को घी से अच्छे से ग्रीस करना है। वापस हमें दूसरा डो भी लेना है कोको पाउडर वाला, और उसे भी इस तरह से प्रेस करना है। सेम उसी के साइज़ में करना है अपनों को। और दूसरे हिस्से को पहले हिस्से के ऊपर इस तरह से रख देना है और अच्छे से एक दूसरे के साथ प्रेस करना है, अच्छे से सेट कर देना है दोनों को। अब इसके ऊपर दूसरी वाली पॉलीथीन भी रखना है। मैंने दोनों पॉलीथीन को अच्छे से घी से ग्रीस किया था। अब मैंने यहाँ पर एक बेलन लिया है। बेलन को आपको घी से ग्रीस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने दोनों पॉलीथीन्स को अच्छे से घी से ग्रीस कर लिया है। और बिल्कुल हल्के हाथ से हमें हमारी मिठाई को बेलना है। हमें इसे पतला बिल्कुल भी नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा बेलना है। जितनी मोटाई आप अपनी मिठाई की रखना चाहते हो उतनी रख सकते हो। बिल्कुल हल्के हाथ से हमें इसे राउंड राउंड बेल लेना है और इस तरह से फिंगर्स की हेल्प से प्रेस कर लेना है, अच्छे से सेट कर लेना है। अब हम इसे पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी हम इसे अच्छे से फिंगर्स की हेल्प से सेट करते हुए बेलन से एक बार बेल लेंगे। बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है आपको। ये देखिए, मैंने अच्छे से बेल लिया है इनको। अब हम एक पॉलीथीन हटा देंगे। अब हम इसे बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरह से फोल्ड करेंगे। आप चाहे तो सिर्फ हाथों से भी इसे फोल्ड कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं, ये मिठाई हमारे हाथ पर चिपक रही है, तो आप इसे पॉलीथीन की हेल्प से भी फोल्ड कर सकते हो। ये देखिए, इस तरह से आपको पॉलीथीन लेनी है और इस तरह से इसे रोल रोल करते हुए जाना है। लेकिन मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं लग रही है। ये हाथ से भी बहुत ही ईजीली हो जाएगा, क्योंकि मैंने हाथों को भी घी से अच्छे से ग्रीस किया हुआ है। आप पॉलीथीन की हेल्प से भी इसे रोल कर सकते हो। अब हम इसे इसी पॉलीथीन की हेल्प से अच्छे से सेट कर लेंगे। अब हम इसे इसके दोनों पॉइंट्स को भी बंद कर देंगे। इस तरह से अच्छे से इसे चिपका देना है। ये देखिए, मैंने इसके दूसरे पॉइंट को भी अच्छे से बंद कर लिया है। अब हम इसे एक बार और अच्छे से सेट कर लेंगे, जैसा भी शेप हमको देना है। मैं यहाँ पर इसे गोल शेप दूंगी, राउंड शेप, इसलिए मैं इसे ऐसे बेल रही हूँ। अगर आप स्क्वायर शेप देना चाहते हैं तो अभी इसी टाइम पर आप इसे दे सकते हैं, पर मैं इसे अभी राउंड शेप दूंगी। ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसी पॉलीथीन के अंदर इसको अच्छी तरह से लपेट लेंगे। इस तरह से बिल्कुल अच्छे से लपेटना है। अब हम इसे एक घंटे पर के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रख देंगे।
ये देखिए घंटा भर हो चुका है, हमारी मिठाई अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम ये पॉलीथीन को हटा लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी मिठाई बनकर बिल्कुल रेडी है, ये अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। मोटे या पतले पीस आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर नाइफ़ को भी घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया था। देखिए हमारी मिठाई कितनी अच्छी बनकर रेडी हुई है। अगर आप डार्क कलर चाहते हैं तो आप कोको पाउडर की क्वांटिटी जो है वो बढ़ा लें, और नहीं बढ़ाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं। ये इस तरह से हल्का सा कलर इसका चेंज रहेगा अंदर से। ये देखिए हमारी मिठाई कितनी शानदार बनकर रेडी हुई है, वो भी मिनटों में और सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स के साथ। अब हम सारे पीसेस को इसी तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारे पीसेस को कट कर लिया है। आप चाहें तो आप इसे अभी भी सर्व कर सकते हैं, अभी भी खा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसे वापस coconut powder में कोट करूँगी। सूखा नारियल का बुरादा लेना है हमें एक प्लेट में और इस तरह से मिठाई को चारों तरफ से अच्छी तरह से कोट कर लेना है। ये आपकी चॉइस है, आप चाहो तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हो। अगर आपको ऐसे ही खाना है तो आप ऐसे भी खा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर कोट करूँगी इसे नारियल के पाउडर में। आप चाहे तो इसके अंदर Dry fruits भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर बिल्कुल प्लेन मिठाई बनाई है, बिल्कुल सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स के साथ। ये देखिए मैंने सारी मिठाई को coconut powder में अच्छे से कोट कर लिया है। ये बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आपको मेरी ये झटपट बनने वाली मिठाई की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। प्लीज़ आप मेरी इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
Thank you.